हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरा YouTube channel at the rate RAfreeclasses में। जैसा कि ऑनलाइन आप देख रहे होंगे, जो मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं वो जल्दी से जल्दी ज्वाइन करें, ताकि आज chapter number five puzzle test और पहेली परीक्षण, जिसको हिंदी में पहेली प्रशिक्षण कहते हैं, हाँ आज पहला क्लास है, इसलिए जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिएगा ताकि मैं क्लास को शुरू कर सकूं, क्योंकि ये puzzle जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो कि हर एग्ज़ाम में पूछता है। कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं जिसमें नहीं पूछता हो। तो इसलिए मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग ज्वाइन करें क्लास को, ताकि मैं बता पाऊँ, सबको समझा पाऊँ। क्लास बस कुछ मिनट में चालू हो जाएगी। जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए हैं जल्दी से जल्दी ज्वाइन करें। देखिएगा, क्लास को शुरू करते हैं, बिना देरी करते हुए क्लास को शुरू करते हैं। जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए हैं जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए धन्यवाद, क्लास को शुरू करते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, पहेली प्रशिक्षण, puzzle इंग्लिश में puzzle test कहते हैं, हिंदी में पहेली प्रशिक्षण कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। देखिएगा, चलिए कहता इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर आपके क्वेश्चन पे आते हैं। थोड़ा सा पॉइंट इसका है, इस परी इस परीक्षा में बौद्धिक उलझन के प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न के पीछे एक वैदिक तर्क होता है। यह ये प्रश्न किसी नियम से नहीं बल्कि स्वयं की मानसिक योग्यता से हल किया जाता है जाते हैं तथा प्रत्येक प्रश्न को हल करने का एक अलग तर्क होता है। मतलब कि यह ऐसा नहीं है, ये puzzle जो है वो कोई आपके फार्मूले नहीं मिलेंगे, कहीं कोई फार्मूला नहीं मिलेगा। पहेलियाँ जो आप देखते होंगे बचपन में, हाँ, बहुत सारे जो एजेड लोग होते हैं उनके पास बैठने के बाद आपको पहेलियाँ बुझाया जाता था। किस लिए? आपका आईक्यू लेवल, आपकी जो मानसिक योग योग्यता है, मतलब मानसिक आपकी कितनी एबिलिटी है, उसको जांच करने के लिए, समझे? तो इस तरह का क्या होता था कि जितना लोग रहते थे वो उस तरह का जांच करते थे, समझे ना? तो इसलिए आप लोग से यही है कि ये जो चैप्टर है ना, वो हर एग्जाम में पूछता है। एग्जामिनर आपका मानसिक मतलब जो आईक्यू लेवल आपका कितना तेज है उसको जांच करता है।
तो इसलिए हर हाल में इसको पढ़ना इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए इस क्लास को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए हैं जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपके पास अपडेट नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहे। ठीक है, जो ये जो चैप्टर है वो हर एग्ज़ाम में पूछता है, कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जिसमें नहीं पूछता है। तो इसलिए इस चैप्टर को ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इसलिए इसको ज़रूर ध्यान दीजिएगा ताकि इसको आप बना पाएँ। चलिए क्लास को शुरू करें, आगे बढ़ें। इतना तो समझ में आ गया हो कि पहेली प्रशिक्षण जो puzzle test होता क्या है, तो आपको puzzle test तो आपको पता हो ही गया होगा क्या होता है, समझ में आ गया। <clears throat> चलिए, जो बच्चे अगर <clears throat> आज पहला दिन ज्वाइन किए हैं उसका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। तो क्लास को कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं पॉइंट पे और इसके उदाहरण को सॉल्व करते हैं, तभी समझ में आएगा। ठीक है, चलिए देखिए उदाहरण, पहला उदाहरण लेते हैं। श्री और श्रीमती, क्वेश्चन देखिएगा, समझिएगा इस चीज़ को, पॉइंट है। श्री और श्रीमती गोपाल के तीन पुत्रियां हैं, तीन पुत्रियां हैं, ठीक। प्रत्येक पुत्री पुत्री का एक भाई भी है, तो इस परिवार में कुल कितने सदस्य हैं? तो इसको हल करने के लिए देखिएगा, एक भाई अपने साथी, अपने सभी बहनों का भाई होता है, बोल ही रहा है, ठीक है। अतः श्री गोपाल के परिवार में सदस्यों की संख्या निम्न प्रकार है। कैसे देखिएगा, एक तो श्री हो गए, मतलब श्री गोपाल खुद हो गए, दूसरा श्रीमती गोपाल हो गई, मतलब उनकी वाइफ हो गई, तीसरा तीन गो पुत्री के बारे में जिक्र कर ही रहा है, यहाँ पे देख रहे होंगे कि तीन पुत्री के बारे में जिक्र कर रहा है, यहाँ पे कर रहा है ना, तो ये हो गई। एक पुत्र, एक पुत्र के बारे में बोल रहा है, एक भाई है, तो एक पुत्र हो गया, तो कुल कितने सदस्य हो गए? सिक्स। तो क्या इस तरह के क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे? ये आपको समझाने के लिए बना हुआ क्वेश्चन को रखा हूँ बना के, ताकि आपको समझ में आ सके कि किस तरह के क्वेश्चन को पूछता है और किस तरह से हम हल कर सकते हैं, समझने के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग ज्वाइन करेंगे। जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिएगा ताकि क्लास कंटिन्यू रह सके। और जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए हैं जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिएगा। कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट कीजिएगा।
क्लास को आगे बढ़ाते हुए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये हर एग्ज़ाम में, ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जिसमें नहीं आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो चैप्टर है आपको आईक्यू लेवल को चेक किया जाता है इसमें। आप ये इस तरह का चैप्टर आपका एसएससी का एलडीसी हो, एमटीएस हो, चाहे वो मतलब कि जीडी हो, बिहार पुलिस हो, झारखंड पुलिस हो, यूपी पुलिस हो, या सीजीएल का हो, या बैंक का हो, किसी भी ऐसा एग्ज़ाम ऑल ओवर एग्ज़ाम में ही puzzle पूछता है, कोई ऐसा नहीं है जिसमें नहीं पूछता है, तो इसलिए ध्यान दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए उदाहरण के लिए दूसरा देखते हैं। एक बेड़े में कुछ मोर व कुछ हिरन है, यदि उसके पैर गिनते हैं तो दो सौ चौवालीस, दो सौ चौबीस होते हैं तथा सिर गिनते हैं तो साठ बताओ हो, मतलब होते हैं, तो बताओ हिरन कितने हैं। चलिए बताइएगा, फटाक से आंसर बताइएगा। आपका कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप जल्दी से जल्दी बना के बताइएगा। आपके लिए कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, फटाफट बताइएगा, देरी नहीं कीजिएगा। आपका आंसर का वेट कर रहा हूँ, जल्दी से बताइएगा, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, जल्दी से क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, देरी नहीं कीजिएगा। उदाहरण में दिए हुए हैं, इसका आंसर तुरंत बताइएगा। चलिए ऑप्शन बता देते हैं, चलिए आपको ऑप्शन दे देते हैं। क्या ऑप्शन बता दें या समझाएं? चलिए ठीक है, समझा देते हैं, समझिएगा। देखिएगा क्या कह रहा है, एक बेड़ा में कुछ मोर हैं और कुछ हिरन हैं, कुछ मोर हैं और कुछ हिरन हैं। तो इसमें एक फार्मूला आप लिख लीजिएगा नोट करके। चलिए थोड़ा नोट करके लिखिएगा, नोट डाउन करते जाइएगा, ठीक है। कम पैर वाले की संख्या की संख्या बराबर, चलिए नीचे लिखें, यहाँ पे लिखते हैं के बराबर सिरों, सिरों की का दुगना दुगना माइनस पैरों का का आधा। चलिए समझ में आया, इसको नोट कर लीजिएगा आप, नोट कर लिए, आगे बढ़े। अगर नोट कर लिए होंगे तो आगे बढ़ते हैं। अगर जिनको आंसर आ गया होगा तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट कीजिएगा, देरी नहीं कीजिएगा। चलिए देखिए बनाते हैं। कितना टोटल कह रहा है सर, मतलब कि इसको हिरन के उनके पैरों की संख्या कितनी है, 224। सर कितना है उसका, 60। ठीक है, तो कम पैरों की संख्या, तो इसका जो है क्या कह रहा है देखिएगा, सिरों की संख्या का दुगना, सिर का संख्या कितना है, 60 था, उसका दुगना हो गया, 60 का दुगना 120, ठीक, माइनस जो फॉर्मूला है उसी पर रख रहे हैं, ठीक है, इसका आधा मतलब कि 224 का आधा, ठीक। अब बताइए कितना आएगा, तो 120 माइनस 112 कितना आया, 8। तो 8 क्या आया बताइए, बताइए 8 क्या आया, 8 मोर आया, मोर जिसके बारे में बोल रहा था, मोर की, तो मोर 8 आया तो हिरन कितना होगा बताइएगा, उसकी 4 पैर होता है, मोर का तो 2 ही पैर होता है, तो 4 हो गया तो 52, हिरन कितना हुआ 52, मतलब 52। तो क्या बन जाएंगे, तो इस तरह का क्वेश्चन बन जाएंगे। अगर आपको पसंद आ रहा है, मेरे क्लास पर ज्वाइन कर रहे हैं, मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग ज्वाइन कीजिए, जो बच्चे अभी नए हैं वो भी ज्वाइन कीजिए। चलें आगे बढ़ें। तो ये फॉर्मूला जो है इसको आप नोट कर लीजिएगा।
ये इम्पोर्टेंट है, अगर ये नोट कर लीजिएगा तो आपको हमेशा काम आएगा, नेक्स्ट अभी आगे क्वेश्चन में बनाने में आपको काम आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन को बनाइएगा, देरी नहीं कीजिएगा, बनाइएगा। क्या आएगा आंसर, थोड़ा सा बताइएगा क्वेश्चन क्या आएगा। क्या रहा है क्वेश्चन, एक उदाहरण पे अब देखते हैं। एक चीता 12 मीटर ऊंचे चिकने खंभे पर चढ़ना शुरू करता है। वह प्रतिदिन 4 मीटर चढ़ता है तथा 2 मीटर घिसक कर वापस आ जाता है, तो वह कितने दिनों में शिखर पर चढ़ पाएगा? बहुत इजी है, बहुत टफ नहीं है, बहुत इजी है, बहुत इजी है, इसलिए इसका आंसर ज़रूर बताइएगा, फटाक से तुरंत बना के बताइएगा, देरी नहीं कीजिएगा, देरी नहीं कीजिएगा, फटाफट बताइएगा। इसका आंसर कितना आएगा? क्या आप लोग से बन गया? अगर बन गया होगा तो बहुत अच्छी बात है। चलिए बताते हैं, नहीं बनाया तो हम तो हैं ही बताने के लिए। चलिए देखिएगा, तो इस तरह का जो क्वेश्चन रहेंगे तो उसमें एक फार्मूला मैं लिखवा रहा हूँ, ट्रिक लिख लीजिएगा, ट्रिक लिखिएगा। डी बराबर एल माइनस जे बचा बटा एच प्लस वन। इसमें से आप समझ में नहीं आ रहा होगा तो बता दें कि एल जो है खंभे की ऊंचाई है, खंभे की ऊंचाई हो गया, ठीक है। उसके बाद जे हो गया एक दिन की कुल चढ़ाई, ठीक। और एच हो गया, एच बराबर हो गया एक दिन की प्रभावी चढ़ाई, ठीक। चलिए आगे बढ़े, कोई दिक्कत होगा तो बताइएगा, सॉल्व करूंगा उसको। कोई कमेंट सेक्शन में कमेंट करना चाहते हैं वो कमेंट कर सकते हैं, खुला हुआ है कमेंट। चलिए बनाते हैं, देखिएगा। चलिए तो इसको हम देख सकते हैं, डी है बारह, ठीक, माइनस चार बटा टू प्लस वन कितना हो जाएगा, आठ बटा दो प्लस वन कितना आ गया, पाँच। तो क्या इस तरह के क्वेश्चन बन जाएंगे? देखिए सब कुछ यहीं पे लिखा हुआ है, बारह मीटर, छः मीटर और दो मीटर घिसक गया। कितना घसका, दो मीटर घसका। कितना था प्रतिदिन चढ़ाई, कितना था, चार, घसका कहाँ दो, टोटल कितना था ऊंचाई, बारह मीटर। बस इसको बैठा देना है, फॉर्मूला को बैठा दिए, आंसर आ गया। तो कितना इजी है, है? तो इस तरह से क्वेश्चन बन जाएंगे, उम्मीद करें।
तो जो लॉजिकल रीजनिंग में ना ये सब जो है लॉजिकल है, मतलब आपकी जो puzzle जो होती है वो लॉजिकल होता है, आपके अपने हिसाब से बनाना होता है। अभी आगे मैं बताऊंगा, तो इसलिए ध्यान दीजिएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट, चलिए फटाक से बनाइएगा, देरी नहीं कीजिएगा। क्वेश्चन को क्या लिख रहा है देखिएगा, फटाफट बताइएगा आंसर क्या होगा इसका। कह रहा दस छात्र छात्रों का एक समूह आपस में एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, तो कुल कितनी बार हाथ मिलाएंगे। चलिए बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत टफ नहीं है, बहुत इजी है। उम्मीद करते हैं कि आप बना पाएंगे, फटाफट बन जाएगा आपसे। तो जल्दी से बताइएगा, देरी कीजिएगा नहीं, बताइएगा फटाफट, फटाफट बताइएगा, देरी नहीं कीजिएगा। क्या बनेगा? जो बच्चे मेरे चैनल पे नए आए होंगे उनका बहुत बहुत स्वागत है, और जो बच्चे पुराने हैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन जो भी सीखना चाहते हैं वो सीखें मेरे चैनल से, बहुत उनका स्वागत है। जो बच्चे सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब करें, ताकि वो कमेंट सेक्शन उनके लिए खुला रहेगा। जो सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो उनका कमेंट सेक्शन नहीं है उनके लिए। इसलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग कमेंट सेक्शन का यूज कीजिएगा, ताकि बताइए कमेंट सेक्शन में आपका बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि आपका जो कमेंट आएगा उस पर ही डिपेंड करता है कि मैं उसको समझा पाऊँगा। और ये puzzle बहुत इजी चीज़ है नहीं जिसको आप सोच रहे होंगे कि बन जाएगी, थोड़ा है टफ, इसलिए ध्यान दीजिए। मैं बताने का पूरा कोशिश करूँगा कि आपका बने। चलिए नहीं बन रहा होगा कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ। देखिएगा क्या कह रहा है, दस छात्र दस छात्र एक समूह में आपस में एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, कुल कितनी बार हाथ मिलाएंगे। ठीक है, तो देखेंगे इसमें हम लिख सकते हैं कि मान लेते एन छात्र हैं, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हम मान लें कि यदि कलर आप लोग को दिख रहा है? नहीं दिख रहा होगा तो कोई बात नहीं, कलर मैं चेंज कर ले रहा हूँ। ये भी कलर, ये कलर दिखेगा। चलिए देखिएगा, यदि, चलिए डायरेक्ट फार्मूला लिखवा दे रहे हैं, यहीं पे लिखिएगा कुल मिले हाथों की संख्या बराबर संख्या बराबर एन एन माइनस वन बटा टू बराबर, तो क्या इस पे कितना छात्र है तो ठीक है, तो हम बना सकते हैं इसको। देखिएगा, देखिए टोटल कितना छात्र बोल रहा है, दस छात्र, दस छात्र, ठीक है। तो एन दस माइनस वन बटा टू कितना हो गया, दस इंटू नाइन बटा टू कितना हो गया, पैंतालीस बार। क्या बन जाएंगे इस तरह से, ये फॉर्मूला पे क्या बन जाएंगे तुरंत। तो उम्मीद करें इस तरह से क्वेश्चन बन जाएंगे आपके। आगे बढ़े, जो बच्चे मेरे चैनल पे नए होंगे वो सब्सक्राइब चैनल कर लें ताकि नए नए उनको टॉपिक के बारे में हमेशा आते जाते रहे। और डेली क्लासेज है साढ़े नौ बजे के बाद दस बजे, दस, दस पाँच, दस, दस तक क्लास शुरू हो जाती है। कभी कभी लेट हो जाती है, लेकिन दस से ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजे तक भी क्लास चलता है। इसलिए जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं मेरे चैनल को ज्वाइन करें। इसमें आपका डेली क्लासेज चलती है फ्री एंड कॉस्ट में, जिसमें कि एसएससी का एग्ज़ाम पूछा जाता है, जो कि प्रीवियस एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ चुका है वो होगा, या तो करंट का क्वेश्चन रहेंगे, मतलब आने वाले क्वेश्चन रहेंगे, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं Reasoning के रिलेटेड। तो क्लास को ज्वाइन करना ज़रूर भूले नहीं। जो बच्चे नए हैं, जो दोस्त को ज्वाइन करना चाहते हैं, उनको शेयर करें चैनल के, ताकि वो भी ज्वाइन कर सकें। ठीक है, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए बताइएगा, अभी सेम पैटर्न का क्वेश्चन मैं बताया हूँ आपको, सेम पैटर्न का क्वेश्चन बताया हूँ। उम्मीद करते हैं कि आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा कि आंसर कितने आएंगे। अभी सेम पैटर्न का मैं क्वेश्चन बताया था आप लोग को, फटाफट बताइएगा, जल्दी नहीं कीजिएगा। अभी फार्मूला लिखवाया था ना, देखिएगा, कोई बात नहीं, नहीं बन रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, हम हैं बताने के लिए। फार्मूला लिखवाए थे, कम पैर वाले, चलिए इस कलर आप लोगों को हो सकता है ना दिख रहा होगा, चलिए इधर करते हैं। कम पैर वाले की संख्या बराबर सिरों की दुगना माइनस पैरों का आधा। ठीक है, ये तो पॉइंट आपको लिखवाया था मैं नोट करवा के, नहीं जो नोट किए होंगे नोट कर लीजिए अभी। चलिए आगे बढ़े, चलिए देखिएगा तो टोटल कितने हैं। एक अजायब घर में कुल हिरन की व कुछ तोते हैं, जिस उनके सिरों की संख्या कितनी है, 200, तो उसका दुगना है ना, तो 200 का दुगना कितना हो जाएगा बताइएगा, 400, ठीक हो जाएंगे ना, 400 हो जाएंगे इसके 200 के दुगना। चलिए तो यहाँ 400 माइनस पाँच सौ अस्सी का आधा, चलिए हम पाँच सौ अस्सी लिख देते हैं यहीं पे आपको इजी करने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच सौ अस्सी आपको समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ, नहीं तो डायरेक्ट मैं लिख सकता था, इसमें फटाफट आंसर बन जाता, देरी नहीं करने का है। तो कितना आ गया चार सौ, समझाने के लिए लिख रहा हूँ आपको, ये लंबा नहीं है, बहुत शॉर्ट है, डायरेक्ट हम लोग लिख सकते हैं और लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, आप खुद से मतलब मौखिक ही बता सकते हैं। इस तरह का क्वेश्चन जो है मैं आपको मौखिक डायरेक्ट एक सौ दस आया, ठीक है, एक सौ दस तोते आए, पूछ क्या किसका रहा था, तोते की संख्या, तोते की संख्या एक सौ दस बस। तो मौखिक भी बना सकते हैं, इसमें कुछ है ही नहीं, डायरेक्ट था दो सौ का दो सौ चार सौ हो गया, चार चार सौ में आ, तो आपको ये पाँच सौ अस्सी है तो उसका आधा करना है तो दो सौ नब्बे होता है, बस चार सौ में दो सौ नब्बे घटा दे एक सौ दस, बस मौखिक ही बन जाएगा, कहीं पेन भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे जो मैं पढ़ाऊँगा दोबारा आपको कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Reasoning का जो चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ puzzle test, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉजिकल रहता है वो, और वो हर एग्ज़ाम में आता है, चाहे वो एसएससी का एग्ज़ाम हो या अभी बीपीएससी टीचर का एग्ज़ाम हो, या तो फिर एलडीसी का एग्ज़ाम हो, एमटीएस का एग्ज़ाम हो, एसएससी जीडी का हो, आर्मी जीडी का हो, बीआईएस बीएसएफ का हो, कांस्टेबल हो, हेड कांस्टेबल हो, सीआईएसएफ का हेड कांस्टेबल, कांस्टेबल हो, हर एग्ज़ाम में पूछता है। तो इसलिए ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर, इसको मिस नहीं कीजिएगा। और जो बच्चे मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करके ज्वाइन कीजिए, ताकि उनको नए नए चैप्टर का अपडेट मिलते रहे और कुछ कुछ सीखते रहें। फ्री एंड कॉस्ट में मेरा Reasoning classes चल रहा है यूट्यूब पे, at the rate R A free classes है, ठीक है। थैंक यू, आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन बन जाएंगे आपके, ठीक है, आगे बढ़े। थोड़ा परेशानियां हो रही है, कल से इसको मैं सुधार दूंगा ताकि इस तरह का नेक्स्ट नेक्स्ट ही आ जाएंगे। चलिए बनाइएगा, ऑप्शन भी दे रखा हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आप बना देंगे, देरी नहीं करेंगे इसमें, फटाक से बनाइएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बेड़ा में कुछ खरगोश व कुछ मुर्गे हैं, यदि उनके सिर गिनते हैं तो पचास होते हैं तथा पैर गिनते हैं तो एक सौ चौरासी होते हैं, तो मुर्गे की कितनी होगी? बहुत इजी है, बहुत इजी, अभी जस्ट बताया हूँ। और उम्मीद करते हैं कि आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा ताकि मैं समझ पाऊँगा कि आप कमेंट करके कि आप लोग सीख रहे हैं और इसलिए जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिएगा ताकि मैं उसको बता पाऊँ, समझा पाऊँ आपको। इसलिए क्लास को जो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। जो बच्चे नए हैं उनका बहुत बहुत स्वागत है। कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आंसर आपसे बन रहा है तो कमेंट कीजिएगा। देरी नहीं कीजिएगा, फटाक से आंसर बताइएगा। चलिए चलिए आंसर अगर आपका सही होगा तो अच्छी बात है, देखते हैं। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं, बनाते हैं। बन गया आप लोग से? अगर बन गया होगा तो बहुत अच्छी बात है। तो उसमें आपको फॉर्मूला लिखाए थे, क्या लिखाए थे? कम पैर वाले की संख्या बराबर सिरों का दुगना माइनस पैरों का आधा। ठीक है, चलिए फॉर्मूला इसी पर रख देते हैं। सौ पचास था, इसका दुगना कर दिए, ठीक, सौ माइनस एक सौ चौरासी है ना, एक सौ चौरासी बटा टू कितना आ गया बताइएगा, सौ माइनस बानवे, अब कितना आएगा बताइएगा, आठ मुर्गे। क्या इज राइट आंसर टू। क्या बन जाएंगे इस तरह से क्वेश्चन? कितना इजी है। चलिए आपका आंसर भी सही आया है, तो उम्मीद करें कि इस तरह से क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। जो नए बच्चे हैं वो ज्वाइन करें ताकि उनको भी सीख पाएंगे वो क्लास को। चलिए चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग सीख रहे होंगे। अगर जो नहीं सीख पा रहे हैं, थोड़ा प्रॉब्लम कुछ आ रही होगी क्वेश्चन में उनको, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे ताकि मैं उनको फिर से बता पाऊँ, बहुत तरीके से बता सकूँ, ट्रिकली बता सकूँ, लॉन्ग बता सकूँ, ताकि आपको परेशानियाँ नहीं आनी चाहिए।
देखिएगा, चलिए बताइएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत टफ नहीं है, बहुत इजी है, आप बना पाएंगे, उम्मीद करते हैं कि आपसे बन जाएंगे। चलिए देखिएगा, फॉर्मूला वही रहेंगे, फॉर्मूला में कोई चेंज नहीं होगा। कम पैर वाले की संख्या, मैं इतना बार लिख दूंगा ना कि ये फॉर्मूला आपको याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, हमेशा लिख दूंगा ताकि आपको दिमाग में ऑटोमेटिक ही आ जाए। कि या किलो का दुगना माइनस पैरों का आधा। मैं इतना बार लिख दूंगा कि आपको याद करने की कहीं ज़रूरत नहीं पड़ेगा, कोई भी नहीं, बस डायरेक्ट आप आंसर देखेंगे और मारेंगे। कितना था सिर की संख्या कितना है, इसमें दो से कर देंगे चालीस आ जाएगा ना, इसमें दो से गुना करेंगे तो आ गया ना यहाँ पे चालीस, ठीक कर देंगे चालीस माइनस टोटल कितना अड़तालीस पैर है, अड़तालीस माइनस टू, बोलिएगा कितना आया, चालीस माइनस चौबीस, बताइएगा सोलह। आ गया। तो कह रहा था खरगोश और कितने तोते हैं, तो सोलह जो आया वो क्या आया, तोता आया, ठीक है, सोलह आया जो तोता आया। अब पूछ किसका रहा है, खर तोता का तो निकल गया, ठीक, अब खरगोश का निकालना है। तो खरगोश कितना था, अड़तालीस पैर था, बटा टू इंटू बीस। यहाँ पर देखिए, चलिए आगे इसको इसी में बताते हैं। देखिएगा अगर अधिक निकालना हो, देखिएगा दूसरा नोट कीजिएगा, इसमें अधिक भी पूछ रहा है, तो अधिक जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे मैं हर चीज़ बताऊंगा, इसमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अधिक पैर वाले की संख्या बराबर पैरों का आधा माइनस सिरों की संख्या। यहाँ पे लिखते हैं, थोड़ा सा छोटा करके लिख रहा हूँ, माइनस सिरों की संख्या। ठीक, चलिए तो टोटल कितना था? अड़तालीस, आधा मतलब दो। ठीक है, पूछ रहा था सिरों की संख्या कितना है, बीस था, तो कितना हो गया? चौबीस माइनस बीस बराबर चार। चार क्या आया? खरगोश। तो देखिए सोलह तोता और चार खरगोश, सोलह तोता और चार, पहले खरगोश पूछ रहा था ना, तो पहले खरगोश कितना आ गया था? चार, मतलब एक नंबर आंसर, एक नंबर आंसर आया। एक नंबर में क्या दे रहा है? चार खरगोश और सोलह तोता। तो इस तरह के क्वेश्चन बन जाएंगे, उम्मीद करें। तो आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। जो बच्चे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। क्लासेज थोड़े बीच में विलम्ब थी इसलिए क्लास अब कंटिन्यू हो जाएंगे, इसलिए जो भी बच्चे मेरे क्लास को ज्वाइन किए हैं उनको उनको बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। मेरी class at the rate RAfreeclasses YouTube पे है, यूट्यूब चैनल है, ज्वाइन कीजिए फटाफट, सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक बच्चे ज्वाइन कर सकें। चलिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए हमेशा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इसी चैप्टर को सेकंड और आगे इसके और इसमें डीपली और बताने के लिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।